Welcome back welcome back दोस्तों, welcome back to our YouTube channel advance SafetyWala। आज हम फिर से एक नया वीडियो लेके आए हैं। होपफुली आपने हमारा पिछला वीडियो सभी देखा होगा और अगर आपको कुछ अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, और अगर अच्छा भी नहीं लगा, अगर आप चाहते हैं कोई नया कम कोई टॉपिक पे हम डिस्कस करें तो आ, या फिर वीडियो डालें तो ज़रूर हमें बताएँ कमेंट के द्वारा। तो आज हमारा टॉपिक है एक पे आप देख ही रहे हैं DGFASLI का और एक ट्रेनिंग कोर्स का और एक वीडियो। आ, ये बहुत एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि है accident reporting investigation analysis, और जो कि जानना बहुत ज़रूरी है। एक्सीडेंट या incident investigation is very important thing. तो उसका रिपोर्टिंग कैसे होता है, उसका इन्वेस्टिगेशन कैसे होता है, उसका कॉज रूट कॉज analysis कैसे होता है, तो these things are very important. अगर आपको डिटेल नॉलेज है या नहीं है, और अगर आपको इसके ऊपर एक सर्टिफिकेशन चाहिए फ्रॉम DGFASLI, तो this course is for you. और ये कोर्स जो कि है सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी से एक्चुअली ये स्टार्ट है, और सिक्सटीन जनवरी से सेवनटीन जनवरी तक ये R L I Kolkata, regional labour institute Kolkata में है, जो कि लेक टाउन एक जगह है, वहाँ पे उसका इंस्टीट्यूशन है। तो इसका जो भी कोर्स डिटेल है वो हम आज डिस्कस करेंगे। पहला तो है कि ये कोर्स ऑनलाइन नहीं है, ये ऑफलाइन कोर्स है, तो you have to be there at the institution. और इस कोर्स का जो भी डिटेल्स है वो हम डिस्कस करते हैं। पहला है कि ये DGFASLI के बारे में हम जानते ही हैं कि क्या है DGFASLI। DGFASLI जो कि एक लेबर इंस्टीट्यूट्स का मिनिस्ट्री ऑफ लेबर द्वारा नियंत्रित एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि बहुत सारे एक्ट्स, ट्रेनिंग्स और इनफैक्ट ADIS course जो कि एक सेफ्टी प्रोफेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, DGFASLI ऑर्गेनाइज करते हैं। और रीजनल लेबर इंस्टीट्यूट का हेड ऑफिस जो कि है वो मुंबई में, DGFASLI मुंबई, जिसको हम सेंट्रल लेबर इंस्टीट्यूट या CLI के नाम से जानते हैं। तो all this course are are been controlled by them, और ये उनके ट्रेनिंग शेड्यूल के हिसाब से ही शेड्यूल किया हुआ है। तो हम देखते हैं कि प्रोग्राम हाईलाइट्स क्या-क्या है, क्या-क्या टॉपिक डिस्कस होने वाला है। तो पहला है कि classification of accident, accident classification बताया जाएगा, statutory provisions related to accident reporting, costing of accident, cause and prevention of accident, accident investigation techniques, accident reporting and documentations, industrial hygiene lab and safety centre visit. ये लास्ट वाला जो है ये आपको पहले तो ऑनलाइन में ये चीज़ आपको मिलेगा नहीं। RLI में इंडस्ट्रियल हाइजीन लैब एक बहुत इक्विपेड इक्विप लैब है जहाँ पे आप इंडस्ट्रियल हाइजीन लैब में एयर सैम्पलर, वाटर एनालिसिस, ये सब वेल इक्विप्ड लैब में आप देख सकते हैं क्या-क्या इक्विपमेंट एक लैब में होता है इंडस्ट्रियल हाइजीन लैब में, और क्या-क्या टेस्ट उसमें होता है, कैसे उसका एनालिसिस करते हैं। तो this things you can you can see with a good guidance. अगर आप इंडस्ट्रियल हाइजीन लैब में कभी नहीं गए हैं, जैसे आरएलआई या सीएलआई छोड़ के और कहीं तो इंडस्ट्रियल हाइजीन लैब का सेटअप है ही नहीं, तो वहाँ पे जाके आप ये है हाइजीन लैब में ट्रेनिंग, इस ट्रेनिंग के दौरान आप वो लैब विजिट कर सकते हैं, उसमें भी आपको बताया जाएगा। और सेफ्टी सेंटर, वहाँ पे एक बहुत अच्छा एक सेफ्टी सेंटर है, लाइक सेफ्टी म्यूजियम जैसे, वहाँ पे बहुत सारे पीपीस का डिस्प्ले, कैसे उसको सेफली यूज़ किया जाता है, बहुत सारे स्टैंडर्ड्स के ऊपर पीपीस का डिस्प्ले भी वहाँ पे है। तो ये सब चीज़ आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं। And if you have not visited any RLI before, तो I think you should go there. और जो कि ये offline मोड है, इसका मतलब अगर आप आउटसाइड मतलब Kolkata के बाहर हैं और अगर आप यहाँ पे आ, आ रहे हैं तो देन यहाँ पे जो भी है एक non family hostel accommodation available है। और जब आप फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस है, मतलब आप यहाँ पे जब रहने मतलब जो फॉर्म फिलअप करेंगे तो उसमें आपको मेंशन कर देना पड़ेगा, आपको मेल में मेंशन कर देना पड़ेगा you want to opt for this hostel. लेकिन एक चीज़ है कि यहाँ पे जो भी अरेंजमेंट्स है मतलब फूडिंग का, रिफ्रेशमेंट का, तो ये चीज़ आपको खुद से अरेंज करना पड़ेगा। बहुत सालों पहले वहाँ पे भी कैंटीन था, लेकिन अभी होता नहीं, अभी कैंटीन नहीं है वहाँ पे, तो you the participant has to manage by himself और हरसेल्फ। तो अभी हम कोर्स के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं कि ये कोर्स इंग्लिश और हिंदी मोड दोनों मोड में होगा। इसमें क्या-क्या है कि पार्टिसिपेशन फ़ी 5000, कैसे अप्लाई करना है, द सेम थिंग, इसके बारे में हमने ऑलरेडी एक वीडियो डाला हुआ है कि जो प्रोसेस है आपको भारत कोष पोर्टल में जाके कैसे इसको payment करना है। बट payment करने के पहले एक चीज़ आपको श्योर होना है कि यहाँ पे लिख दिया गया, intended participants are requested not to deposit institution fee unless confirmation received from the program coordinator. मतलब आपको पहले प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर से ये फॉर्म भेज के आपको कंफर्मेशन ले लेना है। रीजनल लेबर Institute, ये फ़ोन नंबर है उनका, और ये these two the mail IDs. Coordinator का नाम है मिस्टर हरिकेश मीना, जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर हैं। तो अभी हम देखते हैं, ये है इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म। ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म में ना आपका नेम, जेंडर, डेजिग्नेशन, आपकी category, phone number, mail ID, work experience, कौन सी कंपनी से बिलोंग करते हैं, और ये आपको मेंशन करना पड़ेगा इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में, बिकॉज जो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों रहता है।
और name and contact person with the phone number, आपके कोई, अ, आपका बॉस या मैनेजर, मैनेजमेंट में किसी से भी आप कॉन्टैक्ट पर्सन या एचआर पर्सन का नाम आपके ऑर्गेनाइजेशन का आप दे सकते हैं एज ए रेफरेंस। और ये जो फ़ी डिटेल्स है, ये फ़ी डिटेल जब आप नॉमिनेशन के लिए भेजेंगे तब ये फ़ी डिटेल भरने का ज़रूरत नहीं है। आप बस नॉमिनेशन के लिए बाकी डिटेल भर के डेट लिख के आप पहले साइन करके, यहाँ पे आपको साइन भी करना पड़ेगा, साइन करके आपको भेज देना है। और ये लास्ट डेट ऑफ एनरोलमेंट है ट्वेल्व जनवरी। आप ये भेज दे के भेज देने के बाद आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा। कंफर्मेशन मिल जाने के बाद आपको तुरंत payment कर देना है और payment करके वो जस्ट उसका जो payment रिसीट है और यहाँ पे जो फीस डिटेल्स दिया हुआ है वहाँ पे आपको आपका ट्रांजैक्शन आईडी वहाँ पे डाल के उस payment रिसीट के साथ ये फॉर्म को स्कैन करके भेज देना है। बस इतना ही करना है और कुछ है नहीं, वेरी सिंपल थिंग। हमने पहले भी बहुत सारे ट्रेनिंग वीडियो, ट्रेनिंग का इन्फॉर्मेशन, RLI का, DGFASLI का ट्रेनिंग का इन्फॉर्मेशन दिया था, तो ये सेम ही टाइप का है, कोई नया अलग रूल नहीं है, सेम रूल है। बस आपको फी payment करने के पहले कंफर्मेशन ले लेना है प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर से। तो ये था आज आपका एक इन्फॉर्मेशन एक अच्छा टॉपिक पे, जो कि accidental reporting investigation analysis. तो आज का वीडियो बस इतना ही था, तो हम समाप्त करते हैं यहाँ पे। That's all, thank you, thank you for now.